अब सजा की बारी है। खुद को प्रधान मंत्री कारयले का अधिकारी बता कर जम्मू कश्मीर में सुरक्षा एजेंसियों की आखों में धूल जोकने वाला किरन पटेल अब एहमदबाद की अदालत में अपनी कर्टूतों का हिसाब देगा। बीती रात गुजरात पुलिस की टीम इसे 36 घंटे के सफर के बाद श्रीनगर सेंट्रल जेल से लेकर एहमदबाद पहुची। किरन पटेल पर गुजरात में पहले से ही तीन मामले दर्ज है। चौथा केस जमु कश्मीर में PMO का एडिशनल सेकरेटरी बनकर फर्जी वाड़ा करने पर दर्ज हुआ है। महाठक किरन पटेल को दो मार्च को श्रीनगर के एक फाइफ स्टार होटेल से गिरफतार किया गया था। इसके पास से कई फर्जी विजिटिंग कार्ट और दो मोबाईल फोन बरामत किये गए। सबसे हैरानी वाली बात ये थी कि इसने एजेंसियों को छासा देकर बुलेट प्रूफ गाड़ी और भारी सुरक्षा भी ले रखी थी। इसको लेकर कई सवाल भी उठे जिसके बाद विपक्ष ने सरकार और बीजेपी को कट घरे में खड़ा कर दिया।